नमस्कार दोस्तों, Prince Civil Services के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का तहे दिल से हार्दिक हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। जैसा कि अपन आरपीएससी एग्जाम और राजस्थान के जितने भी कंपिटिटिव एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक राजस्थान के दुर्ग और किले, बहुत ही अच्छा टॉपिक। राजस्थान के हर कंपिटिटिव एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं। तो स्टार्ट करते हैं राजस्थान के दुर्ग और किलों में। दुर्ग और किलों में राजस्थान की बात करें तो दोस्तों जो इमेज आप देख रहे हो, इमेज में जो किला दिख रहा है वो रणथंभौर का किला है। रणथंभौर का किला, रणथंभौर का किला किस जिले में स्थित है? तो सवाई माधोपुर में। किस जिले में? सवाई माधोपुर में रणथंभौर का किला स्थित है। जो इमेज आप देख रहे हो रणथंभौर के किले की इमेज आपके सामने है। रणथंभौर का किला सवाई माधोपुर जिले में स्थित है। निर्माता 8वीं शताब्दी में ठाकुर रतिदेव चौहान ने इस दुर्ग का निर्माण करवाया। रणथंभौर दुर्ग सवाई माधोपुर में, निर्माण 8वीं शताब्दी में ठाकुर रतिदेव। इस दुर्ग का आकार कैसा है? अंडाकार। राजस्थान के इतिहास के किस दुर्ग का आकार अंडाकार है? तो रणथंभौर दुर्ग का आकार अंडाकार है। इस दुर्ग को दुर्गाधिराज हमीर की आन बान शान का प्रतीक माना जाता है। दुर्गाधिराज सभी दुर्गों का राजा और राजस्थान के इतिहास में हमीर देव चौहान की आन बान शान मान और मर्यादा का प्रतीक किस दुर्ग को माना जाता है? तो रणथंभौर के किले को माना जाता है। इस किले के बारे में अबुल फजल ने कहा अन्य सब दुर्ग नग्य है, ये दुर्ग बख्तरबंद है। बहुत ही अच्छी बात अबुल फजल साहब ने रणथंभौर के किले के बारे में कहा गया है। बोला और सब राजस्थान के दुर्ग नंगे हैं, परंतु ये दुर्ग कपड़े पहने हुए। कौन सा दुर्ग? रणथंभौर का दुर्ग। किस जिले में? सवाई माधोपुर में। निर्माण 8वीं शताब्दी में रतिदेव चौहान ने कराया। इस किले की आकृति अंडाकार है। इसे दुर्गाधिराज हमीर देव चौहान की आन बान शान मान और मर्यादा का प्रतीक इस दुर्ग के बारे में अबुल फजल ने कहा अन्य सब दुर्ग नग्य है, ये दुर्ग बख्तरबंद है। 1311 ईस्वी में रानी रंगदेवी ने नेतृत्व में यहाँ जल जौहर हुआ। यहाँ पे 32 खंभों की छतरी, त्रिनेत्र गणेश मंदिर जी का मंदिर भी कहाँ स्थित है? सवाई माधोपुर में। दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। राजस्थान के इतिहास का प्रथम साका किस दुर्ग में हुआ? तो रणथंभौर दुर्ग में प्रथम साका हुआ। राजस्थान के इतिहास का प्रथम साका कब हुआ? 1301 में। कब हुआ था? 1301 में। राजस्थान के इतिहास का प्रथम साके में केसरिया करने वाले राजा कौन थे? तो हमीर देव चौहान। कौन थे? हमीर देव चौहान ने क्या किया था? केसरिया। और हमीर देव चौहान की पत्नी थी रानी रंगदेवी।
रानी का क्या नाम था? रंगदेवी। और रानी रंगदेवी ने क्या किया था? जोहर। जहां केसरिया और जोहर दोनों साथ हो जाए वो क्या कहलाता? शाखा। राजस्थान के इतिहास का पहला शाखा कब हुआ था? 1301 में। किस दुर्ग में हुआ था? रणथंभौर दुर्ग में। राजा कौन था? हम्मीर देव चौहान। रानी कौन थी? रंगदेवी। आक्रमणकर्ता कौन थे? अलाउद्दीन खिलजी। खिलजी वंश के संस्थापक थे जलालुद्दीन खिलजी। और रणथंभौर पे आक्रमण किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो रणथंभौर का किला सवाई माधोपुर में, निर्माता आठवीं शताब्दी में रत्तीदेव ने करवाया। इस किले की आकृति अंडाकार है। इसे दुर्गाधिराज हमीर की आन बान शान मान मर्यादा का प्रतीक माना जाता है। अबुल फजल ने इस दुर्ग के बारे में कहा, और सब दुर्ग नग्य है, ये दुर्ग बख्तरबंद है। 1311 ईस्वी में रानी रंगदेवी ने के नेतृत्व में जल जौहर हुआ। इसमें बत्तीस खंभों की छतरी स्थित है। बत्तीस खंभों की छतरी किस किले में? रणथंभौर में। तो दोस्तों सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है राजस्थान के इतिहास का पहला शाखा किस दुर्ग में और रणथंभौर में। राजस्थान के इतिहास का पहला शाखा हुआ, उसमें केसरिया किसने किया? हम्मीर देव चौहान ने। हम्मीर देव चौहान की पत्नी रानी रंगदेवी ने जोहर किया। पहला जोहर जल जोहर रानी रंगदेवी ने किया। राजस्थान के इतिहास का पहला शाखा 1301 में हुआ मेरे शेरों। नेक्स्ट बात करें नेक्स्ट किले के बारे में अपन, तो नीमराना का किला। नीमराना कहां पड़ता? तो नीमराना पड़ता है अलवर में। राजस्थान का स्कॉटलैंड बोलते हैं किसको? नीमराना को। अलवर प्राचीन समय अलवर आता था मेवात में। मेवात और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल है अलवर। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में भी कौन सा जिला शामिल है? अलवर जिला शामिल है। अलवर में प्राचीन समय यादव राजवंश का आधिपत्य था, यादव राजवंश। और अलवर की बहरोड और मुंडावर तहसील में, मुंडावर तहसील में अहीरवाटी बोली बोली जाती। अहीरवाटी बोली कहां बोली जाती? तो नीमराना किला कहां स्थित है? अलवर में। ये पांच मंजिला दुर्ग है, इसे इसे पंचमहल भी कहते हैं। राजस्थान के इतिहास में किस किले को पंचमहल का किला बोलते हैं? तो नीमराना के किले को पंचमहल का किला बोलते हैं। नीमराना का किला कहां स्थित है? अलवर में नीमराना का किला स्थित है। अलवर को राजस्थान का स्कॉटलैंड, राजस्थान के एकीकरण में भी नीमराना क्या था? ठिकाना, जिसका मत्स्य संघ में क्या हुआ था? विलय हुआ था। नेक्स्ट, कुंभलगढ़ दुर्ग, बहुत ही अच्छा दुर्ग है दोस्तों, कुंभलगढ़ दुर्ग। कुंभलगढ़ दुर्ग कहां स्थित है? राजसमंद में। तिलक के समान आकृति वाला जिला राजसमंद। कुंभलगढ़ दुर्ग राजसमंद। निर्माता महाराणा कुंभा। राजस्थान की स्थापत्य कला का जनक किसको बोलते हैं? महाराणा कुंभा को। मेवाड़ के चौरासी दुर्गों में से बत्तीस का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया। इस कारण राजस्थान की स्थापत्य कला का जनक किसको बोलते हैं? महाराणा कुंभा को बोलते हैं। ये मच्छंदर, कमलीपुर, कुंभपुर आदि नामों से भी जाना जाता है। इस दुर्ग को मच्छंदर, कमलीपुर और कुंभपुर के नाम से भी जाना जाता है। कुंभलगढ़ दुर्ग का वास्तुकार कौन था? तो मेरे शेरों मंडन। कुंभलगढ़ दुर्ग का वास्तुकार मंडन। इस किले की दीवार इतनी चौड़ी है कि चार घुड़सवार एक साथ दौड़ सकते हैं। इस दीवार की 36 किलोमीटर लंबी है। और दोस्तों कुंभलगढ़ की दुर्ग की दीवार को चीन की दीवार के नाम से जानते हैं। चीन की दीवार के नाम से कुंभलगढ़ दुर्ग की दीवार को जाना जाता है। कर्नल टोड ने इस दुर्ग की तुलना एस्टूगन से की है। किस दुर्ग की की है? कुंभलगढ़ दुर्ग की एस्टूगन से तुलना की है। 1540, 9 मई 1540 को वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप का जन्म भी कुंभलगढ़ दुर्ग में हुआ था। कुंभलगढ़ दुर्ग का ऊपरी भाग कटारगढ़ कहलाता है, कटारगढ़। और इस कटारगढ़ को मेवाड़ की आंख कहते हैं। मेवाड़ की आंख कौन सा दुर्ग कहलाता है? तो कुंभलगढ़ का ऊपरी भाग कटारगढ़ कहलाता और इस कटारगढ़ को मेवाड़ की आंख कहते हैं। कुंभलगढ़ मेवाड़ व मारवाड़ की सीमा पर स्थित है। इस कारण इस दुर्ग को मेवाड़ व मारवाड़ की सीमा का पहरी किस दुर्ग को बोलते हैं? तो कुंभलगढ़ दुर्ग को मेवाड़ व मारवाड़ की सीमा का पहरी के नाम से जाना जाता है। कुंभलगढ़ दुर्ग राजसमंद, तिलक के समान आकृति वाला जिला राजसमंद, निर्माता महाराणा कुंभा, इसे मच्छंदर, कमलीपुर और कुंभपुर नामों से भी जाना जाता है। कुंभलगढ़ दुर्ग का वास्तुकार मंडन। इस दुर्ग की दीवार इतनी चौड़ी है कि चार घुड़सवार एक साथ दौड़ सकते हैं। कर्नल टोड ने कुंभलगढ़ दुर्ग की तुलना एस्टूगन से की है। 9 मई 1540 को वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप का जन्म भी किस दुर्ग में हुआ? कुंभलगढ़ में हुआ। 9 मई 1540। कुंभलगढ़ की ऊपरी भाग कटारगढ़ और इस कटारगढ़ को मेवाड़ की आंख के समान जाना जाता है। तो नेक्स्ट दुर्ग बूंदी का किला, बावड़ियों का शहर बूंदी, छोटी काशी बूंदी। बावड़ियों का शहर और छोटी काशी, छोटी काशी किस शहर को बोलते हैं? तो बूंदी को बोलते हैं। और मिनी काशी किसको बोलते हैं? गलताजी को बोलते हैं।
बूंदी के दुर्ग का निर्माण देवी सिंह हाड़ा ने करवाया। हाड़ा राजवंश था बूंदी में। प्राचीन समय हाड़ौती, कोटा, बारा, बूंदी और झालावाड़। इसमें बूंदी का निर्माण देवी सिंह हाड़ा ने करवाया। इसे तारागढ़ तारागढ़ नाम बूंदी का भी तारागढ़ दो है भाई। एक तारागढ़ अजमेर में, दूसरा तारागढ़ कहां है? बूंदी में। रुडियार्ड किपलिंग ने इस दुर्ग ने कहा, बोला इस दुर्ग का निर्माण मानवों ने नहीं बल्कि भूत प्रेतों के द्वारा बनाया गया है। बहुत अच्छी बात बताई है। बोला बूंदी के किले का निर्माण मानवों के लिए नहीं भूत प्रेतों के लिए। ये किसने कहा था? विदेशी इतिहासकार थे रुडियार्ड किपलिंग, उन्होंने ऐसी बात इस दुर्ग के बारे में कही है। तो बूंदी के किले के लिए कही गई है। तो दोस्तों क्लास से जुड़े रहे, क्लास अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें। आगे अपन नेक्स्ट वीडियो में आगे किलों के बारे में बात करेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद सभी को।